हेलो दोस्तों, welcome back to Teaching Fair. आज की इस वीडियो में आपसे शेयर करने वाली हूँ अंबानी स्कूल की वैकेंसीज, जैसा कि आप थंबनेल पे देख पा रहे हैं। यहाँ पे हम बात करेंगे रिलायंस फाउंडेशन स्कूल्स की वैकेंसीज जो कि आई हुई हैं। यहाँ पे आपको कैसे अप्लाई करना है, क्या सैलरी होगी, ये सारी डिटेल्स आपको इस वीडियो में बताएंगे। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। मैं अपना पर्सनल एक्सपीरियंस भी आपको शेयर करूँगी, तो आप ज़रूर देखें और हमारी facebook group से ज़रूर जुड़ें। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। हमारी बाकी वीडियोस भी ज़रूर चेक करें और अगर चैनल पे पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। तो बढ़ते हैं वैकेंसी की तरफ और चेक करते हैं कौन-कौन सी सब्जेक्ट की वैकेंसी आई हुई है और कौन सी लोकेशन से है। तो यहाँ आप देख पा रहे हैं रिलायंस फाउंडेशन स्कूल मोती खावड़ी जामनगर। तो ये आपका गुजरात में है, गुजरात का लोकेशन पड़ता है, राजकोट का नियर बाय सिटी है जामनगर। कोकिला धीरूभाई, कोकिला बेन DHIRUBHAI AMBANI स्कूल है ये। रिलायंस जो आपका पेट्रोलियम इंडस्ट्री है उसी के अंदर ये आपका टाउनशिप रहता है, उसी में स्कूल रहता है। तो मैंने <clears throat> आपको बताया था पहले एक वीडियो में कि मेरी सिलेक्शन कैसे हुई थी रिलायंस फाउंडेशन स्कूल में। तो यहाँ जो वैकेंसी आ रही है इसकी जो रियलिटी है मैं आप, आपको बताती हूँ। ये मेरा ही ब्रांच है दोस्तों जहाँ पे मैं काम कर रही हूँ। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ये जो एडवर्टीज़मेंट है ये जब भी आप देखेंगे होल ईयर आपको इसकी ऑफिशियल वेबसाइट में मिल जाएगी। सेम टू सेम आपको ऑफिशियल वेबसाइट में साल के हर एक दिन आपको मिलेगा। लेकिन जो रियलिटी होती है दोस्तों, कुछ ही पोस्ट की ऐसी रियलिटी होती है जैसे रिज़ाइन जब करते हैं कुछ टीचर्स तो यहाँ पे <clears throat> ये वैकेंसीज बार-बार पब्लिश की जाती है, तो उनको मौका मिलता है जो अप्लाई करते हैं। तो वो शॉर्टकट के तरी-, तरीके से वो सारी ही एडवर्टीज़मेंट पब्लिश कर देते हैं, लेकिन सारी ही एडवर्टीज़मेंट वैकेंट नहीं होती हैं। यहाँ पे जैसे आप देख पा रहे हैं vice principal for primary school ये है, यहाँ पे वाइस प्रिंसिपल की रिक्वायरमेंट है, जैसे मैं अपना बता दे रही हूँ इस ब्रांच के लिए। बाकी ब्रांचेस में क्या है, आप अगर इसकी आरएफएस की ऑफिशियल वेबसाइट देखोगे, सूरत हो गया, बड़ोदरा हो गया, मुंबई ना, मुंबई का जो है इसका ब्रांच है, उसमें जो है जो पर्टिकुलर वैकेंसी है अभी वैकेंट है उसी की दिखाएगी। लेकिन जामनगर में आपको ऑलमोस्ट सभी पोस्ट के लिए दिखाई जाएगी, विच इज़ नॉट ट्रू। तो यहाँ आप देख सकते हैं मिडिल स्कूल के लिए हेडमास्टर और हेडमिस्ट्रेस, ये भी सही है। इसके लिए आपका जो एक्सपीरियंस दिया गया है ये आप देख सकते हैं 10 से 12 साल का एक्सपीरियंस। टीचर्स में बात करूं दोस्तों, टीचर्स में प्री प्राइमरी टीचर्स की रिक्वायरमेंट है अभी। प्राइमरी टीचर्स सभी सब्जेक्ट्स में नहीं है, सभी सब्जेक्ट्स में नहीं है। यहाँ पे ऑलमोस्ट सभी प्राइमरी टीचर्स अभी यहाँ पे मौजूद है।
इंग्लिश की रिक्वायरमेंट है। टीजीटी मैं बता रही हूँ, मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस मैं आपको बता रही हूँ। टीजीटी इन ऑल सब्जेक्ट्स की भी रिक्वायरमेंट नहीं है, ज्योग्राफी की रिक्वायरमेंट है, ज्योग्राफी टीचर की रिक्वायरमेंट है, और पीजीटी इन ऑल सब्जेक्ट्स की रिक्वायरमेंट नहीं है यहाँ पे दोस्तों। रोबोटिक्स टीचर की भी रिक्वायरमेंट नहीं है। एक्टिविटी में art and craft, music, dance, drama सभी यहाँ पे टीचर्स ऑलरेडी मौजूद हैं। लेकिन ये मैंने पर्सनली आपको बताया दोस्तों, आप क्या कीजिए, <clears throat> यहाँ पे तो ऑल सब्जेक्ट्स लिखा है, हो सकता है दो तीन महीने बाद कोई रिज़ाइन करे तो आपको जो है सबसे पहले प्रेफरेंस दिया जाएगा, क्योंकि आपने पहले, आ, पहले अप्लाई किया है। तो यहाँ पे भले ही आपका पोस्ट मेंशन हो या ना हो, लेकिन आप ज़रूर अप्लाई करें। आज नहीं तो कल हो सकता है आपको एक साल बाद ही कॉल आए इस स्कूल से, लेकिन वो पोस्ट जब भी खाली होगी आपको पहले प्रेफरेंस दिया जाएगा, ना कि जो बाद में अप्लाई किए हैं उनको। आ, मैंने भी आपको बताया था, मैंने अप्लाई किया और मुझे नौ महीने के बाद कॉल आया था इस स्कूल से। तो यहाँ पे आप देखें सारे जो क्वालिफिकेशंस है आप यहाँ पे देख सकते हैं। फ्रेशर्स जो है पाँच से पाँच साल का मिनिमम या तीन साल का मिनिमम एक्सपीरियंस होना यहाँ पे मैंडेटरी है कोई भी पोस्ट के लिए। यहाँ पे IT manager, IT executive, HR, office assistant, counsellors की रिक्वायरमेंट है, स्पेशल एडुकेटर की रिक्वायरमेंट है। तो यहाँ जो है सैलरी की बात करूँ, सेवेंथ पे स्केल फॉलो किया जाता है, यानी कि केवीएस की बराबर की सैलरी होती है, सेंट्रल गवर्नमेंट की सैलरी होगी यहाँ पे। और आपको जो है एकोमोडेशन दिया जाता है टाउनशिप के अंदर। टाउनशिप में जैसे जो रूम्स होते हैं आपको पता होगा, जैसे N H P C, N H P C का टाउनशिप हो गया, रिलायंस पेट्रोलियम का टाउनशिप हो गया, उसमें अगर आप मैरिड हैं तो आपको टू बी एच के पूरा दिया जाएगा, और अगर आप बैचलर हैं तो आपको शेयरिंग में वन वन रूम करके दो लोगों के साथ रखा जाएगा। तो यहाँ पे आपको अप्लाई कैसे करना है, आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट भी जाकर के अप्लाई कर सकते हैं, R F S dot edu dot in Jamnagar careers पे क्लिक करके एक एप्लीकेशन फॉर्म आपको मिल जाएगा। और या तो आप सिंपली ये मेल आईडी के थ्रू अपना रेज्यूमे और एक Cover Letter अटैच करके भेज सकते हैं। Careers dot K D K D A R F S Jamnagar at R F S dot edu dot in. तो यहाँ पे आप अप्लाई ज़रूर करें, सैलरी बहुत अच्छी है दोस्तों। ऐसे ही कुछ और वैकेंसी आपको बताऊंगी। इस वीडियो में मैंने एक और वैकेंसी कवर किया है जो कि again seventh pay scale follow करती है और इसकी जो लोकेशन है न्यू दिल्ली से है, रसायना रसियाना Bengali school senior secondary Chittaranjan park new Delhi. ये लिंग्विस्टिक माइनॉरिटी इंस्टीट्यूशन है जो कि डीटीई ऑफ एजुकेशन के द्वारा एडेड है।
और यहाँ पे जो वैकेंसी आई हुई है पीजीटी में history, physics, math, computer science और बंगाली लेवल एट सेवेंथ सीपीसी लिखा हुआ है। और यहाँ पे टीजीटी लैंग्वेज, टीजीटी मिसलेनियस में इंग्लिश दो वैकेंसी। आप यहाँ पे वैकेंसी ज़रूर चेक करें, इतना रीड करना काफ़ी लंबा हो जाता है वीडियो। यहाँ पे आप देखिए कौन कौन सी सब्जेक्ट की वैकेंसी आई हुई है। और ये ये जो स्कूल है आपको सेवन सीपीसी के अकॉर्डिंग सैलरी दी जाएगी। असिस्टेंट टीचर में लेवल सिक्स है, लेकिन सेम सेवन सीपीसी है, बारह पोस्ट है। लाइब्रेरियन माली माली की भी रेगुलर वैकेंसी है, तो आप अप्लाई ज़रूर करें। एज लिमिट यहाँ पे आप देख सकते हैं as per recruitment rules and relaxation for all categories. और यहाँ पे आपको कैसे अप्लाई करना है दोस्तों, आपको यहाँ पे डिटेल <clears throat> रिक्रूटमेंट रूल इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे मिल जाएगा। अगर आपको डिटेल्स चेक करना है, Rasaina Bengali school dot O R G पे आप चेक कर सकते हैं। प्रेफरेंस दिया जाएगा बंगाली कैंडिडेट्स को और यहाँ पे कोई भी कास्ट रिजर्वेशन नहीं दिया गया है किसी भी पोस्ट के लिए। यहाँ पे आपको कैसे अप्लाई करना है वो मैं बता दे रही हूँ। आपको एक ए फोर साइज़ पेपर पे अप्लाई करें, ए फोर साइज़ पेपर पे अपने सारे डॉक्यूमेंट्स के सेल्फ अटेस्टेड कॉपीज़, बायोडेटा आपका होना चाहिए और आपको यहाँ पे इस एड्रेस को नोट डाउन करना है। यहाँ पे आपको एक इन्वेलप में सारे डॉक्यूमेंट्स को सील करके इस लोकेशन पे आपको भेजना है और इन्वेलप के टॉप में लिखना है application for the post of कौन से पोस्ट के लिए है। और अगर दो पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो सेपरेट एप्लीकेशन होना चाहिए। लास्ट डेट अप्लाई करने की है पाँच फरवरी और यहाँ आपको रजिस्टर्ड पोस्ट या तो स्पीड पोस्ट के थ्रू अपना हार्ड कॉपीज भेजना होगा। तो यहाँ पे सभी वैकेंसीज जो हैं department of education government of NCT of Delhi के द्वारा है। ये एक गवर्नमेंट एजुकेशनल ऑर्गेनाइजेशन ही आप कह सकते हैं, गवर्नमेंट वैकेंसी है। तो यहाँ पे आप ज़रूर ट्राई करें और बंगाली कैंडिडेट्स को तो ज़्यादा प्रेफरेंस दी जाएगी, तो ज़रूर अप्लाई करें। तो उम्मीद करती हूँ ये दो वैकेंसीज आपके काम ज़रूर आएंगी, दोनों ही काफ़ी अच्छी सैलरी प्रोवाइड करने वाली स्कूल है। मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ और वैकेंसीज के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।